आज दिल्ली में बीजेपी का महामन 23 में तयार 24 का प्लान दो दिन में बनेगा जीत का रोड मैप दिल्ली में बीजेपी की रास्टी कारिकारणी की दो दिनों की बैठक शुरू हो गए बैठक में पीएम मोदी गृह मम्तरी अमिश शाह के साथ यूपी के सीम योगी आधितिनात भी शामिल हुए बैठक में इस साल होने वाले नौराध्यों के विदानसवा चुनावों के साथ अगले साल होने वाले आम चुनावों परमम्थन होगा बिजनस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनस प्लान दिखाईए करके पूछते हैं बिजनस प्लान कैसे करना है इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें साथी बैठक में पायटी की रास्टी अध्यक्ष जेपी नडड़ा के कारिकाल के विस्तार पर भी मोहर लग सकती है बैठक के दूसरे दिन सबी सदस्यों को मिलेट भोजन परूसा जाएगा और परिसर को पूरी तरह से प्लास्टिक मुक्त रखा जाएगा बैठक से पहले पियम मोदी का रोड़ शो भी हुआ बीजेपी सुत्रों के मुताबिक रास्टी कारिकार्णी की बैठक में प्रधान मंत्री के तौर पर पियम मोदी के नौ साल के कारिकाल की उपलब्धियों और गुजरात में भारी जीत पर प्रकाश डाला जाएगा वहीं जिन चुनावों में बीजेपी की हार हुई है उन्हें लेकर चर्चा और प्लानिंग की जाएगी बीजेपी की 160 भूतों पर कमजोरी और वहां से मिले फीड़बैक को लेकर भी चर्चा होगी पियम मोदी सभी पदादिकारियों को जीत का मंत्र देंगे बारती जिनता पार्टी की रास्त्रीय कारिस समित की बैठक चल लई है आज इस बैठक की शुरुआत प्रधान मंत्री के भव्वे रोडशो से हुई इस रोडशो को भव्वे कहना इसलिए जरूरी है कहीं न कहीं बाजपा के लिए ये 2024 के चुनाओ का आगाज है बारती जिनता पार्टी इस बार चाहती है कि पिछली बार से ज़्यादा मार्जिन से लोकसभा में अपनी उपस्ति दर्ज कराए कहीं न कहीं उतरप्रदेश को लेके भी बड़े बदलाओ के संकेत इस बैठक से मिल सकते हैं लोकसभा चुनाओ में भले ही अभी तेर साल का वक्त हो लेकिन सियासी तानावाना अभी से बुना जाने लगा है सियासत में एक कहावत है कि दिल्ली की सत्ता का रास्ता यूपी से होकर गुजरता है दिल्ली की सिंगासन तक पहुचने वाले रास्ते को बीजेपी इन दिनों दुरुस्त करने में जुटी है बीजेपी की इस बैठक में यूपी बीजेपी में बदलाओ को लेकर भी चर्चा होगी और इस बैटिक में शामिल सीम योगी के साथ दोनों डिपटी सीम भी शामिल है इस साल हमें नौ प्रदेशों में चुनाओ को लड़ना है और अगले साल 24 में लोगसभा का चुनाओ है तो उन्होंने सारे राष्टिय कारगाणि के सदस्यों का अहवान किया कि कमर कसकर लग जाएं हमें एक भी चुनाओ नहीं हारना है बीजेपी ने यूपी में सभी 80 सीटों को जीतने का लक्ष रखा है इसको लेकर भी राष्टि कारगाणी की बैठक में कोई बड़ा फैसला हो सकता है वहीं 19 जाहिर की जा रही है कि बैठक के दोरान पाल्टी के मौजूदा अध्यक्ष के कारिकाल को 2024 के लोकसवा चुनाओ तक बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी भी मिल सकती है प्यूर रिपोर्ट, जी मीडिया बिजनस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनस प्लान दिखाईए करके पूछते हैं बिजनस प्लान कैसे करना है इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें